Sarvodaya science and techno में आप सभी का स्वागत है। आइए तो हम कार्बन और उनके यौगिक के दूसरे भाग में आते हैं, जिसमें हम सहसंयोजी बंध को डिटेल में पढ़ने वाले हैं। आयोनिक यौगिक क्या होता है और सहसंयोजी यौगिक क्या होता है, इसके बारे में हम देखने वाले हैं। तो पिछले क्लास में हम देख चुके थे कि हमें दो प्रकार के बंध पढ़ने हैं, एक है आयोनिक बंध और एक है सहसंयोजी बंध। ठीक है क्या? देखिए, हमने N A C L का एग्जाम्पल लिया था और कहा था कि Na के पास जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो टू एट वन का है, यानी कि पहले वाले कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन है, दूसरे वाले कक्षा में एक आठ इलेक्ट्रॉन है और तीसरे वाले कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन है। वहीं हमने क्लोरीन का देखा था कि इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है टू एट सेवन, यानी कि पहले वाले कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन है, दूसरे वाले कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन है और तीसरे कक्षा में सात इलेक्ट्रॉन है। इसको स्थायी होने के लिए एक इलेक्ट्रॉन खोना पड़ेगा और ये आ जाएगा धनात्मक, और ये इसको एक इलेक्ट्रॉन देगा और इस पर आ जाएगा ऋणात्मक, ये यहाँ से हट जाएगा और ये यहाँ पर हो जाएगा आठ। अब दोनों के आखिरी वाले कक्षा में आठ आठ इलेक्ट्रॉन हो चुके हैं और दोनों स्थायी हो चुके हैं। इस पर धनात्मक, इस पर ऋणात्मक, ये दोनों एक दूसरे को बांधे हुए हैं और जिस आकर्षण बल से बांधे हुए हैं उसी आकर्षण बल को हम बंध नाम दिए थे, बॉन्ड नाम दिए थे, जिसका नाम था आयनिक बंध। यानी कि इलेक्ट्रॉन के ट्रांसफर से जो बॉन्ड बनता है, बंध बनता है, उसे आयनिक बंध कहते हैं। जबकि हम यहाँ जो कार्बन के बारे में पढ़ने वाले हैं उन सब में हमने जैसे कि मीथेन का एग्जाम्पल लिया था सी एच फोर, तो कार्बन के आखिरी वाले कक्षा में चार इलेक्ट्रॉन हैं और चार हाइड्रोजन से इसको जोड़ा हुआ था। हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन। हाइड्रोजन को स्थायी होने के लिए एक इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता है। तो यहाँ पर परस्पर सहभाजन से बंध बनने वाला है। एक ये बंध है, एक ये बंध है, एक ये बंध है और एक ये बंध है। हाइड्रोजन के पास दो इलेक्ट्रॉन, ये स्थायी हो गए। कार्बन के पास भी आठ इलेक्ट्रॉन हो गए, चार इसके खुद के और चार हाइड्रोजन के सहभाजन से मिला, तो इसके पास भी आठ इलेक्ट्रॉन क्या हो गए, पूरे हो गए और ये स्थायी हो गया। और सी एच फोर को हम कुछ इस तरीके से लिखेंगे। तो इनमें जो बंध बना है ये सहसंयोजी है, ये सहसंयोजी है, मतलब परस्पर सहभाजन से जो बंध बनता है उसे सहसंयोजी कहते हैं। अब देखिए, संयोजकता या सहसंयोजकता, अगर आयनिक है तब इसके लिए शब्द यूज करेंगे संयोजकता, लेकिन अगर सहसंयोजी बंध है तो यहां हम यूज करेंगे सहसंयोजकता। यहां कहेंगे वैलेंसी और यहां कहेंगे कोवैलेंसी। अब देखिए इसका क्या मतलब है। सोडियम ने एक इलेक्ट्रॉन दान किया तो उसकी संयोजकता एक हो गई। क्लोरीन ने एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण किया तो उसकी भी संयोजकता एक हो गई। अर्थात आयनिक मतलब आयोनिक यौगिक के तरफ से अगर बात करते हैं तो क्या कहेंगे, किसी भी परमाणु में या कोई भी परमाणु जितना इलेक्ट्रॉन दान करने की या ग्रहण करने की प्रवृत्ति रखता है उसे उसका संयोजकता कहेंगे। सोडियम एक इलेक्ट्रॉन दान करने की प्रवृत्ति रखता है तो सोडियम का जो संयोजकता है एक है। क्लोरीन एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रवृत्ति रखता है तो क्लोरीन का संयोजकता भी एक ही है। तो हम आयनिक पदार्थ के तरफ से, आयनिक यौगिक की तरफ से बोलेंगे कि कोई भी परमाणु जितना इलेक्ट्रॉन दान या ग्रहण करने, जितना इलेक्ट्रॉन की संख्या दान या ग्रहण करने की प्रवृत्ति रखता है उसे उसका संयोजकता कहेंगे। उसी संयोजकता शब्द को जब सहसंयोजी बंध आता है तब उसको कह कर कह देते हैं सहसंयोजकता। तो क्या कहेंगे, कोई भी परमाणु, कोई भी परमाणु जितना इलेक्ट्रॉन सहभाजन करने की प्रवृत्ति रखता है उसे उसका सहसंयोजकता कहते हैं। कार्बन देखिए चार इलेक्ट्रॉन हैं तो इसी चार इलेक्ट्रॉन को ये शेयर कर रहा है, चार इलेक्ट्रॉन को क्या कर रहा है, शेयर कर रहा है, यानी कि सहभाजन कर रहा है, तो कार्बन की कोवैलेंसी हो गई चार। अब देखिए हाइड्रोजन एक इलेक्ट्रॉन को ही शेयर कर रहा है, एक इलेक्ट्रॉन का सहभाजन कर रहा है, तो हाइड्रोजन की कोवैलेंसी यानी कि सहसंयोजकता हो गई एक। तो हम अब सहसंयोजी यौगिक की तरफ से बात करेंगे तो क्या कहेंगे, कोई भी एटम जितना, कोई भी परमाणु जितने इलेक्ट्रॉन की संख्या का सहभाजन करता है या सहभाजन करने की प्रवृत्ति रखता है उसे क्या कहेंगे, उसका सहसंयोजकता कहेंगे। आइए देखते हैं क्या लिखा है। सहसंयोजी बंध बनाने के लिए किसी तत्व का परमाणु किसी दूसरे परमाणु के साथ जितने संख्या के इलेक्ट्रॉन का सहभाजन करता है, शेयर करता है, उसे उस परमाणु का सहसंयोजकता कहते हैं। मैंने आपको पहले भी बताया था, उसको और बता देता हूं कि जितने भी इन दोनों के बीच N A C L के बीच एक बंध बनेगा, N A C L के बीच एक बंध बनेगा, इस बंध का नाम है आयनिक बंध, इस बंध का नाम है आयनिक बंध। और आयनिक बंध जो होता है वो काफी मजबूत होता है, प्रबल होता है।
काफी मजबूत होता है, प्रबल होता है। जबकि इसके मुकाबले यहाँ पर जो सहसंयोजी बंध बना है वो कमजोर होता है। ये क्या होता है? कमजोर होता है। और इसी पर आधारित है इन दोनों के बीच का अंतर, आयनिक यौगिक और सहसंयोजक यौगिक के बीच का अंतर। जब ये मजबूत है तो सारे गुण मजबूती वाला दिखाएगा, और जब ये कमजोर है तो सारे गुण कमजोर वाला दिखाएगा। ठीक है क्या? अब देखिए, आयनिक बंध से जो यौगिक बने हुए हैं वो सारे आयोनिक यौगिक कहलाएंगे, और सहसंयोजी बंध से जो यौगिक बने हुए हैं, जैसे कि कार्बन के सारे यौगिक लगभग लगभग क्या बनने वाले हैं, हम यहाँ जो पढ़ने वाले हैं वो सब संयोजी सहसंयोजी बंध से बनने वाले हैं। ठीक है क्या? तो सहसंयोजी बंध से बने हुए यौगिक को हम क्या कहेंगे? सहसंयोजक यौगिक या फिर कोवैलेंट कंपाउंड। आइए इनके अंतर और गुण को समझते हैं। आयनिक बंध कब बनता है? जब इलेक्ट्रॉन का क्या होता है? स्थानांतरण होता है, कोई देने वाला होता है, कोई लेने वाला होता है। जबकि सहसंयोजक यौगिक कब बनता है? जब परस्पर क्या होता है? सहभाजन होता है इलेक्ट्रॉन का, तब सहसंयोजी बंध बनता है। पहला पॉइंट देखिए क्या लिखा है, इस प्रकार के यौगिक एक या अधिक इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरण से बनता है, जबकि यहाँ सहभाजन से बनता है। इस प्रकार के यौगिक परस्पर इलेक्ट्रॉन के सहभाजन से बनते हैं। दूसरा देखिए, इनका निर्माण एक धातु और एक अधातु के बीच होता है। क्यों? यहाँ पर जब आयनिक बंध बन रहा है तो एक ऐसा एटम होना चाहिए, परमाणु होना चाहिए जिसकी प्रवृत्ति इलेक्ट्रॉन दान करने की है, तो एक ऐसा परमाणु भी होना चाहिए जिसकी प्रवृत्ति इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की है। दान करने की प्रवृत्ति धातु रखता है और ग्रहण करने की प्रवृत्ति अधातु रखता है। तो एक धातु और एक अधातु के बीच बनेगा तब तो वो क्या है, इनका निर्माण एक धातु और एक अधातु के बीच होता है, तब उसे आयनिक कंपाउंड कहेंगे या फिर आयनिक यौगिक कहेंगे। जबकि इनका निर्माण दो अधातुओं के बीच ही होता है। देख लीजिए, हाइड्रोजन भी अधातु है, कार्बन भी अधातु है। अधिकांश आयनिक यौगिक ठोस होते हैं, कारण ये मजबूत होता है, ये जो बंध है मजबूत है, तो ये कैसे होते हैं? ठोस होते हैं। जबकि अधिकांश सहसंयोजक यौगिक यौगिक जो होते हैं वो गैस होते हैं। हालांकि इसमें कुछ अपवाद संभव संभव है, कुछ एक आपको क्या मिलने वाले हैं, तरल पदार्थ भी मिलने वाले हैं। ठीक है, तरल पदार्थ मतलब कुछ द्रव भी आपको मिलने वाले हैं। ठीक है, चूंकि ये मजबूत होता है, इनका गलनांक और क्वथनांक भी अधिक होगा, जबकि इनका गलनांक और क्वथनांक कम होता है।
सामान्यतः ये यौगिक जल में घुलनशील होते हैं। जैसे ही सोडियम क्लोराइड को जल में डाला जाएगा ये दो आयन में टूट जाएंगे, Na plus और Cl minus में टूट जाएंगे, इसलिए ये क्या होते हैं, जल में घुलनशील होते हैं। जबकि सहसंयोजिक यौगिक जो है वो जिस प्रवृत्ति का वो खुद है उसी प्रवृत्ति में घुलेगा, जिस प्रवृत्ति का वो खुद है उसी प्रवृत्ति में घुलेगा। तो क्या लिखा है, ये यौगिक कार्बनिक विलायकों में ही घुलनशील होगा। ये पदार्थ किसमें घुलनशील होगा, जो खुद कार्बनिक है, कार्बनिक विलायक है उसी में घुलनशील होगा। अब एक ही, वैसे केमिस्ट्री का तो एक रूल है कि एक ही प्रकार के पदार्थ आपस में घुलनशील होते हैं। मान लिया जाए आपने पेट्रोल और पानी को मिला दिया, ये दोनों घुलनशील नहीं होंगे, ठीक है, लेकिन पेट्रोल और मिट्टी तेल को मिला दीजिए, आपस में घुल जाएंगे। पानी और तेल को मिला दीजिए, आपस में नहीं घुलने वाला है कि दोनों एक ही प्रकार के नहीं हैं, ठीक है। तो जिस प्रवृत्ति का ये खुद है उसी प्रवृत्ति के विलायकों में ये घुलनशील होगा, जबकि जितने आयनिक कंपाउंड हैं वो सब जल में घुलनशील होते हैं और ये कार्बनिक विलायकों में ही या ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में ही ये घुलनशील होगा। जिस प्रवृत्ति का ये खुद है उसी में घुलनशील। ये आयनिक पदार्थ जो है अपने जलीय विलयन या पिघले हुए रूप में वैद्युत धारा और ऊष्मा का सुचालक होता है। अगर आयनिक कंपाउंड को पिघला दिया जाए या इसे जल में घोल दिया जाए तो ये ऊष्मा और धारा, वैद्युत धारा का क्या होता है, सुचालक होता है। कहने का मतलब ये है, उसका कारण क्या है सुनिए। जैसे ही आपने इसको जल में घोला तो Na plus और Cl negative आ गया, तो दो प्रकार के आयन आ गए। आयन आ गए मतलब आवेश आ गए, आवेश आ गए और ये घूमने के लिए या गमन करने के लिए मुक्त है। और जैसे ही इसमें आवेश आ गया, आवेश गमन करेगा, आवेश गमन करेगा, उसी को आवेश के गमन करने के दर को ही हम वैद्युत धारा कहते हैं। तो फ्री आवेश होने के कारण, मुक्त आवेश होने के कारण ये क्या हो जाएगा, अपने जलीय विलयन में विद्युत का सुचालक हो जाएगा। जबकि क्या है, आयनों की अनुपस्थिति के कारण यह ऊष्मा और वैद्युत धारा का कुचाला होता है। इसमें इलेक्ट्रॉन का स्थानांतरण नहीं हुआ है तो इसमें आयन बनेंगे ही नहीं। अब जब आवेश ही नहीं है तो प्रवाह जैसा कुछ है ही नहीं, तो इसमें कभी भी आ, इसमें कभी भी आवेश आने वाला नहीं है, ठीक है। इसमें आवेश आने वाला है, इसमें आवेश आने वाला है, इसमें आवेश आने वाला है, इसमें आवेश नहीं आने वाला है। इसको जैसे ही जल में डालेंगे दो प्रकार के आयन आ जाएंगे, एक धनात्मक आयन, एक ऋणात्मक आयन, और ये मुक्त है गति करने के लिए। जबकि इसमें कभी भी आयन आने वाला नहीं है, क्योंकि ये कैसा बना है, सहभाजन से बना है।
इसमें आयन आया है क्योंकि ये किससे बना है, इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरण से बना है, ठीक है क्या। तो ये अपने जलीय विलयन में या पिघले हुए रूप में ऊष्मा का सुचालक होता है, जबकि इसमें आयन नहीं है, इस वजह से आवेश नहीं है। आवेश नहीं है तो आवेश का प्रवाह नहीं है, और आवेश के प्रवाह के दर को ही हम वैद्युत धारा कहते हैं। तो आवेश ही नहीं है तो किसी प्रकार का वैद्युत धारा होने वाला नहीं है। तो ये है अंतर किसमें, आयनिक यौगिक और सहसंयोजक यौगिक में। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अपरूपता क्या है। अपरूपता का मतलब यह है कि जब एक ही पदार्थ एक से ज़्यादा रूपों में पाए जाते हैं, एक ही पदार्थ एक से ज़्यादा रूपों में पाए जाते हैं, अगर पदार्थ एक ही है तो सबका रासायनिक गुण भी सेम होगा, लेकिन अलग अलग रूप का मतलब है कि इनका भौतिक रूप अलग अलग होंगे। इसको बोलते हैं क्या, एलोट्रॉपी या अपरूपता। जब एक ही पदार्थ अलग अलग रूपों में इस तरीके से पाया जाए कि इनके सबके रासायनिक गुण और रासायनिक सूत्र सेम हैं, लेकिन सबका जो संरचना है या भौतिक संरचना है अलग अलग है, परिणाम स्वरूप इनका भौतिक गुण अलग अलग होगा, रासायनिक गुण एक ही होगा। इसको क्या बोलते हैं हम, अपरूपता कहते हैं। चलिए देखते हैं, जब कोई तत्व दो या दो से अधिक रूपों में पाया जाता है, तत्व कैसे पाए जा रहे हैं, दो या दो से अधिक रूपों में, जिनके भौतिक गुण अलग अलग हैं, वह रासायनिक गुण समान होते हैं। रासायनिक गुण समान है, भौतिक गुण अलग अलग है, तो इन रूपों को अपरूप कहा जाता है तथा तत्व के इस गुण को अपरूपता कहा जाता है। कार्बन के दो मुख्य अपरूप हैं, हीरा और ग्रेनाइट। हीरा और ग्रेनाइट। अब देखिए दोनों ही कार्बन है, हीरा भी कार्बन है, ग्रेनाइट भी कार्बन है, लेकिन हीरे का महत्व देखिए और ग्रेनाइट का महत्व देखिए, हीरे का प्राइस देखिए और ग्रेनाइट का प्राइस देखिए, दोनों ही कार्बन हैं लेकिन दोनों का रूप अलग अलग है, संरचना अलग होने अलग अलग होने की वजह से दोनों के महत्व जो है उसमें काफी अंतर आ गया है। चलिए, तो इसके दो अपरूप हैं, हीरा और ग्रेनाइट, जिसको हम देखने वाले हैं। अब इसमें क्या सवाल पूछ सकता है, हो सकता है दोनों के गुण पूछ दे तो भी, दोनों के उपयोग पूछ दे तो भी, दोनों के अंतर पूछ दे तो भी। अंतर में आप ये पूरा लिख सकते हैं ऊपर से नीचे। दोनों के गुण पूछे तो इस इस भाग को लिख सकते हैं, दोनों के उपयोग पूछे तो इस इस भाग से लिख सकते हैं। ठीक है क्या। देखिए अगर वर्ल्ड में देखा जाए तो डायमंड जो है, हीरा जो है, साउथ अफ्रीका है, ब्राजील है, ऑस्ट्रेलिया है, ब्रिटिश है, ब्रिटेन है, वहाँ कुछ भागों में पाया जाता है। भारत में हीरा मुख्य रूप से दो जगह पाया जाता है, एक तो है गोलकोंडा जो हैदराबाद के पास है तेलंगाना में, दूसरा है पन्ना, है ना, जो कहाँ है, एम पी में है। इस पर एक गाना भी बना था, पन्ना की तमन्ना है कि हीरा उसे मिल जाए, चाहे मेरी जान जाए चाहे मेरा दिल जाए, ऐसा कुछ गाना बना था। तो ये पन्ना जो है कहाँ है, एम पी में है, मध्य प्रदेश में है, ठीक है। चलिए, हीरा और ग्रेफाइट का अगर स्ट्रक्चर संरचना आपके सिलेबस में नहीं है तो फिर भी दो मिनट के लिए उसलिए देख लीजिए। आपकी स्क्रीन पर एक फोटो है, ठीक है क्या, जिसमें किसके बारे में स्ट्रक्चर दिया गया है, हीरा और ग्रेफाइट का स्ट्रक्चर दिया गया है। अगर आप उसको ध्यान से देखते हैं तो आप देख पाएंगे कि आपके लेफ्ट साइड में जो है ऊपर में ग्रेफाइट लिखा है, राइट साइड में डायमंड लिखा है, ठीक है। जितना गोल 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 बना है वो सब कार्बन के परमाणु हैं और सहसंयोजी बंध से एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। अब ध्यान से देखिए, थोड़ा सा अंतर इसमें, जो ग्रेफाइट है उसमें कार्बन एटम, दो कार्बन एटम के बीच का जो जगह है या दो कार्बन एटम के बीच का जो डिस्टेंस है, दूरी है, वो एक सौ बयालीस पिकोमीटर है। पिको का मतलब होता है दस के घात ऋण बारह, तो ये क्या हो गया, एक सौ बयालीस गुणा दस के घात ऋण बारह मीटर। पिको मतलब दस के घात ऋण बारह, ठीक है। तो जो ग्रेफाइट है उसमें देखिए तीन लेयर दिख रहे होंगे, तो ग्रेफाइट जो है तीन परत दिख रहा होगा, तो ग्रेफाइट जो है वो परतों में बना होता है और दो परत के बीच का दूरी है तीन सौ पैंतीस पिकोमीटर लिखा हुआ है। देखिए, दो परतों के बीच का दूरी तीन सौ पैंतीस पिकोमीटर। कार्बन कार्बन बंध का लंबाई कितना है, एक सौ बयालीस पिकोमीटर। इस तरीके से ग्रेफाइट बना होता है। आपके राइट साइड में देखिए ऊपर डायमंड लिखा है, इसमें कार्बन कार्बन जो बंध का लंबाई है वो एक सौ चौवन पिकोमीटर है। तो जो डायमंड है वो काफ़ी सुगठित होता है, एकदम पास पास होते हैं उनके कार्बन के परमाणु, जिसके वजह से इसका घनत्व काफ़ी अधिक होता है और इसका जो कठोरता है वो भी काफ़ी अधिक होती है। आइए दोनों को हम लोग कंपेयर करते हुए, तुलना करते हुए पढ़ते हैं तथा उसके उपयोग के बारे में देखते हैं। देखिए क्या बोला है, हीरा और ग्रेफाइट। हर कार्बन जो है वो चार अलग कार्बन से जुड़ा होता है सहसंयोजी बंध से, ठीक है क्या, सहसंयोजी बंध से, ठीक है। और ज्ञात पदार्थों में ये सबसे कठोर है, हीरा जो है ज्ञात पदार्थों में सबसे कठोर है। इसमें क्या है, हर कार्बन, ग्रेफाइट में हर कार्बन तीन अलग कार्बन से सहसंयोजी बंध से जुड़े हुए होते हैं। यहां देखिए, अभी देखिए कार्बन कार्बन बंध की लंबाई है एक सौ चौवन पिकोमीटर और कार्बन कार्बन बंध की लंबाई है एक सौ बयालीस पिकोमीटर।
हीरा में कार्बन परमाणु सुसंकुलित मतलब है कॉम्पैक्ट, काफी पास पास होना, सुगठित होना, है ना। हीरा में कार्बन परमाणु सुसंकुलित होते हैं, फलस्वरूप यह काफी कठोर और उच्च घनत्व वाले होते हैं। काफी कठोर का मतलब है, देखिए आप ज्ञात पदार्थों में सबसे कठोर कौन है? हीरा है। इसके विपरीत कार्बन के परमाणु हीरे की तरह सघन और सुगठित नहीं होते हैं, फलस्वरूप यह नरम और चिकना होता है। चिकना मतलब छू के देखेंगे तो ग्रीस जैसे लगेगा, छू के देखेंगे तो कैसे लगेगा? साबुन या ग्रीस को छूते हैं वैसे लगेगा। उसी के आधार पर इसका उपयोग भी है। अब देखिए, यह वैद्युत धारा और उष्मा का कुचालक होता है। जो हीरा है वो वैद्युत धारा का उष्मा या कुचालक होता है। यह वैद्युत धारा और उष्मा का सुचालक होता है। आपको पता है कि पेंसिल से करंट लग सकता है। पेंसिल के अंदर में जो भरा है वो क्या है? ग्रेफाइट ही है। लेड पेंसिल जिसको आप बोलते हैं उसमें ग्रेफाइट है, तो ग्रेफाइट है तो ये क्या होता है? वैद्युत धारा और उष्मा का सुचालक होता है। हीरे का घनत्व और गलनांक बहुत अधिक होता है, जबकि ग्रेफाइट का घनत्व और गलनांक काफी कम होता है। हीरा पारदर्शी होता है, एक तरफ से दूसरे तरफ हीरे से देख सकते हैं, लेकिन ग्रेफाइट जो है अपारदर्शी होता है। ठीक है, आपको पता होगा कि हीरे को तराशने का काम सूरत में होता है और वो शायद दुनिया का सबसे बड़ा कमर्शियल बिल्डिंग है। जितना बड़ा बिल्डिंग है जिसमें केवल का काम होता है हीरे का। अगर हीरे किसी भी शेप में दे दिया जाए तो उसका कोई मोल नहीं है। जब हीरे को विशेष तरीके से काटा जाता है, हीरे को विशेष तरीके से काटा जाता है, तब उसमें आने वाले प्रकाश किरण का हीरे के अंदर भारी मात्रा में पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है, जिसके फलस्वरूप हीरा उतना चमकदार दिखाई देता है। अगर उसको तराशा ना जाए, सही तरीके से काटा ना जाए, तो हीरे का कोई मोल नहीं होगा। जितना बढ़िया से उसको तराशा जाएगा उतना ज़्यादा उसका प्राइस मिलेगा, उसका मूल्य मिलेगा। ठीक है क्या। और हीरे का जो अपवर्तनांक है वो भी काफ़ी अधिक होता है, दो दशमलव चार चार या दो दशमलव चार दो इसका अपवर्तनांक होता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है। अपवर्तनांक के बारे में आप प्रकाशिकी में, ऑप्टिक्स में, लाइट वाले चैप्टर में पढ़े होंगे। चलिए, तो हीरा पारदर्शी होता है जबकि ग्रेफाइट जो है अपारदर्शी होता है। तो ये तो हो गया उनके बारे में। अगर ये पूछ दिया कि दोनों में क्या अंतर है तो ऊपर से नीचे पूरा लिख सकते हैं। दोनों के गुण में अंतर बताइए तो गुण में आप इतना और इतना लिख सकते हैं कि ये दोनों इसके गुण हैं। अंतर पूछे पूरा, गुण पूछे यहाँ से यहाँ, और उपयोग पूछे यहाँ यहाँ। अब देखिए हीरे का क्या उपयोग है, तो काफी कठोर होने के वजह से इसको मार्बल है, ग्रेनाइट है, कांच आदि काटने में उपयोग इसका किया जाता है। दूसरा, सर्जिकल चाकू बनाने में किया जाता है। ऑपरेशन करते हैं, सर्जरी करते हैं, तो जो चाकू उपयोग में लाया जाता है उसमें बहुत सारे चाकू हीरे के बनाए जाते हैं और बहुत सारे चाकू स्टेनलेस स्टील का भी बनाया जाता है क्योंकि उसमें जंग नहीं लगता है। तो सर्जिकल चाकू बनाने में, सर्जिकल नाइफ बनाने में, और आप जानते हैं गहने बनाने में भी, या एक प्रीसियस बहुमूल्य पत्थर स्टोन के रूप में, बहुमूल्य स्टोन के रूप में, प्रीसियस स्टोन के रूप में भी इसको उपयोग किया जाता है पहनने के लिए, गहने बनाने के लिए, ऑर्नामेंट्स बनाने के लिए, ज्वेलरीज बनाने के लिए। तो ये गोरे लोगों में काफ़ी प्रचलित है हीरा जो है। अब देखिए ग्रेफाइट उपयोग, सेल के इलेक्ट्रोड जो बना रहता है, है ना, सेल को अगर तोड़ेंगे तो अंदर एक ग्रेफाइट का इलेक्ट्रोड मिलेगा आपको, ठीक है। तो सेल के इलेक्ट्रोड बनाने के लिए क्या उपयोग किया जाता है, ये ग्रेफाइट। दूसरा स्नेहन, ल्यूब्रिकेशन, जैसे कि हम बात किए थे कि छूने में काफ़ी चिकना होता है, तो मशीन के भागों को ल्यूब्रिकेट करने के लिए ताकि घर्षण बल कम हो, ठीक है, ऑयल लगाते हैं या फिर उसमें ग्रीज लगाते हैं, इसी को स्नेहन कहते हैं, ल्यूब्रिकेशन कहते हैं। तो स्नेहन में ग्रीज जैसे काम करता है ये, तो मशीन के भागों में इसको लगाने का उपयोग करते हैं ताकि घर्षण को कम किया जा सके और मशीन के भाग जो हैं कम मात्रा में टूटे फूटे या उनका घिसाई कम हो घर्षण के वजह से। उसके बाद पेंसिल का जो क्रोड़ बनता है वो भी किससे बनता है, ग्रेफाइट से बनता है। तो ये हो गया दोनों में अंतर। उम्मीद करता हूं कि ये लेक्चर आप काफ़ी एंजॉय किए होंगे और इसका अगला भाग बहुत ही जल्दी आने वाला है। तब तक के लिए बढ़िया से पढ़ाई करते रहिए। Thank you.